दोस्तों, ChatGPT हर किसी को आज की डेट में पता है, हजारों लाखों लोग इसको यूज करना शुरू कर चुके हैं, बट बहुत कम लोग हैं जो ChatGPT का सही से यूज कर पाते हैं। और उसका सही से या बेस्ट यूज आप तभी कर सकते हैं जब आपको सही Prompts कैसे लिखने हैं, कैसे उनको सही इंस्ट्रक्शंस देनी है एआई को, तभी आप बेस्ट टू बेस्ट रिजल्ट्स लेकर आ पाओगे, काम को बेटर बना पाओगे, प्रोडक्टिविटी बढ़ा पाओगे और क्वालिटी इंप्रूव कर पाओगे। दोस्तों, लोग लाखों करोड़ों रुपए इस सॉफ्टवेयर का यूज करके कमा रहे हैं, तो उसके लिए आपको Prompts लिखना आना चाहिए प्रोफेशनल तरीके से, ताकि आप इस सॉफ्टवेयर का बेस्ट यूज कर पाए। तो उसके लिए इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है और जो आपको सिखा रहे हैं उसको प्रैक्टिस करना है, साथ के साथ ये चैनल सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन दबाना है, ताकि इस कोर्स के अपकमिंग वीडियोस और नए नए कोर्सेज आपसे मिस ना हो। एक इंपॉर्टेंट अपडेट, अगर आप अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं डिजिटली तो आप हमारी प्रोफेशनल Digital Marketing Services ले सकते हैं, या अगर आप लाइव डिजिटल मार्केटिंग प्रैक्टिकल सीखना चाहते हैं एडवांस लेवल पे with artificial intelligence and prompt engineering, तो उसके लिए आप हमारा लाइव कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, दोनों ही ऑप्शंस के लिए आप हमारे दिए हुए नंबर पे Call कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे रहा हूं और नंबर दे रहा हूं, तो आप इस वीडियो को देखने के बाद हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं।
गाइस, हमारा ChatGPT का अकाउंट तो प्रॉपरली बन चुका है। अब हमारा नेक्स्ट, नेक्स्ट टास्क है कि हमें ChatGPT से जो हमारे डिफरेंट डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स है उसको फुलफिल करना। अब हमारे रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने के लिए हमें Prompts लिखना आना चाहिए, सो that कि हम सबसे बढ़िया Prompt लिखेंगे एंड जो सबसे बढ़िया हमें रिजल्ट्स ला कर देगा ChatGPT, राइट? क्योंकि जितना अच्छी आपकी Prompts की क्वालिटी होगी उतने ही अच्छा जो ChatGPT आपको रिवर्ट में कंटेंट प्रोवाइड करके देगा, राइट? जितना डिटेल्ड होगी आपके Prompts उतने ही ज्यादा बढ़िया आपको जो है रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। नाउ यहाँ पे मैंने की एलिमेंट्स को मेंशन किया है कि जो जो आपको जरूरत होगी। आज चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, समझते हैं थोड़ा, ठीक है। तो सबसे पहले जो यहाँ पे मैंने मेंशन किया है कि there are multiple things you need to add in a prompt to get perfect result. Multiple things का मतलब है कि सिर्फ एक लाइन, वन लाइनर आपको Prompt लिखने से जो है आपका मन चाहा रिजल्ट आपको नहीं मिलने वाला, राइट? तो एक बेस्ट और परफेक्ट रिजल्ट हमारे ChatGPT AI टूल से निकालने के लिए हमें सबसे पहले Prompt के एलिमेंट्स को समझना होगा कि किस किस, अ, एलिमेंट्स से है हमारा जो प्रॉपर Prompt एक बनता है, ठीक है। तो सबसे पहला जो एलिमेंट है वो है हमारी रिक्वायरमेंट, ठीक है। हमें ChatGPT को हमारे जो रिक्वायरमेंट है, हमारा जो टास्क है, वो सबसे पहले उसको समझाना पड़ेगा। देन उसके बाद हमें कॉन्टेक्स्ट देना है, या फिर बोल सकते हो आप आइडिया देना पड़ेगा जो कि पूरे उसके होल कंटेंट का बेस होगा, राइट। तो आपको सेकंड लेवल पे कॉन्टेक्स्ट या फिर आइडिया देना है। देन थर्ड होगा आपका एग्जाम्पल या फिर रेफरेंस, बोथ आर सेम। कहीं ना कहीं आप चाहो तो एक एग्जाम्पल भी आप उसको दे सकते हो, सो दैट कि जो, अ, आपका रिजल्ट है या फिर जो ChatGPT की साइड से आने वाला रिप्लाई है वो और ज्यादा आपके मन चाहे अनुसार हो सके, राइट, ज्यादा एग्जैक्ट हो सके, क्योंकि आपने एग्जाम्पल दे दिया कि इस तरीके से ही होना चाहिए। तो अब वो एग्जाम्पल को एनालाइज करके उसी एग्जाम्पल के हिसाब से आपका कंटेंट जो है जनरेट करके देगा। देन फोर्थ नंबर पे आप फॉर्मेट भी उसको बता सकते हैं कि इस टाइप की फॉर्मेटिंग मेरे को चाहिए, एंड साथ ही साथ में आप उसको टोन भी बता के बता सकते हैं कि ये टोन होनी चाहिए उस कंटेंट के अंदर, राइट। तो मेन फाइव एलिमेंट्स है जिन्हें आपको समझना जरूरी है। सबसे पहले रिक्वायरमेंट या फिर टास्क, देन कॉन्टेक्स्ट या फिर होल आइडिया, जो भी जिस भी चीज के ऊपर आप लिखवाना चाह रहे हो कंटेंट, राइट। देन थर्ड जो है हमारा एग्जाम्पल या फिर रेफरेंस, देन फोर्थ है हमारा फॉर्मेट, एंड देन फिफ्थ है हमारा टोन। अब लास्ट में मैंने एक चीज और मेंशन किया है, पर्सोना या फिर रोल। इस चीज को आगे वीडियो में समझेंगे, फिलहाल के लिए इसे छोड़ते हैं एंड इन फाइव चीजों पर जो फाइव एलिमेंट्स है उस पर फोकस करते हैं, राइट। तो चलिए ChatGPT टूल पर चलते हैं एंड कुछ Prompts बनाते हैं एंड ChatGPT से जो है हमारी रिक्वायरमेंट निकलवाते हैं, राइट। तो यहाँ पे so guys here you can see मैंने दो यहाँ पे सैंपल्स बेसिकली Prompt के डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे फॉर्मेट्स बनाए हैं, जहाँ पे एक है बिल्कुल सिंपल वन लाइनर Prompt, एक है यहाँ पे जहाँ पे मैंने रिक्वायरमेंट भी प्रॉपर डाला है, देन उसके बाद हमारा, अ, प्रॉपरली कॉन्टेक्स्ट भी दिया है, साथ ही साथ में मैंने यहाँ पे कोई एग्जाम्पल नहीं दिया है। एग्जाम्पल के अलावा मैंने यहाँ पे हमारा जो फॉर्मेट एंड टोन दिया है, एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे स्किप करा है क्योंकि जरूरी नहीं है, इस चीज का भी आप ध्यान रखना, ये थोड़ा सा मैं आगे चल के और थोड़ा सा क्लियर करूंगा कि जरूरी नहीं है आप हर Prompt के अंदर ये पांचों एलिमेंट डाल रहे हैं या फिर ये जो छठे के बारे में आगे हम बात करने वाले हैं, ये सारे के सारे एलिमेंट डाल रहे हैं, राइट। इनमें से कुछ एलिमेंट्स काफी इंपॉर्टेंट है और कुछ जो है ऑप्शनल हो जाते हैं कई बार आपके लिए, राइट। उस चीज के बारे में थोड़ा सा आगे चल के बात करेंगे। जैसे यहाँ पे मैं आपको बताऊं, यहाँ पे मैंने सिर्फ चार एलिमेंट्स यूज करा है जो कि हमारे requirement, context, format and tone. यहाँ पे मैंने कोई एग्जांपल नहीं दिया, जैसे कि रिक्वायरमेंट मैंने यहाँ पे दे दिया है कि generate a seven day social media content plan for a body building supplement brand, ठीक है। यहां तक मैंने जो है रिक्वायरमेंट दे दिया। अब यहां से इसके आगे मैं है जो मैंने ऐड किया है वो किया है कॉन्टेक्स्ट कि that focuses on high quality products and consumer safety, right. इसके अलावा यहाँ पे मैंने हमारा जो फॉर्मेट है एंड टोन है वो ऐड किया है। फॉर्मेट यहाँ से स्टार्ट होता है कि follow the AIDA model which is attention, interest, desire and action to write the content. And यहाँ पे tone, the tone should be friendly. ठीक है, तो मैंने चार एलिमेंट्स यहाँ ऐड किए और इस वाले में जस्ट मैंने सिंपल जो है रिक्वायरमेंट जो मेरी है वो मैंने यहाँ पे बता दिया कि I need a seven day social media post ideas for a body building supplement selling brand. अब देखते हैं कि कौन सा हमें बढ़िया रिजल्ट निकाल कर देता है। सबसे पहले हम सिंपल वाले को यूज करते हैं। मैंने कॉपी किया, मैंने यहाँ पे जो है पेस्ट कर दिया एंड एंटर। लेट्स सी हमको क्या मिलता है। तो कुछ इस तरीके से इसने जो है हमको सोशल मीडिया यहाँ पे प्लान बना कर दिया सेवन डेज के लिए। Certainly here a seven day social media plan. तो बेसिकली आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पे कंटेंट बहुत ही बल्क में यहाँ पे कंटेंट ऐड किया है। एंड आप थोड़ा सा रीड करेंगे इसके, इसको तो आप देखेंगे कि ज्यादा कुछ स्पेसिफिक नहीं है। स्पेसिफिक इसलिए नहीं है क्योंकि हमने जो यहाँ पे चीजें हैं ढंग से डिस्क्राइब ही नहीं किया है, right. But on the other hand अगर हम इस वाले को एक बार मैं कॉपी कर लेता हूँ, इस वाले Prompt को अगर हम देखें, न्यू चैट ओपन कर लेता हूँ मैं एक बार, ठीक है, यहाँ पे मैं पेस्ट करूँ एंड एंटर दबाऊं तो लेट्स सी हमें इस बार क्या मिलता है। So as you can see इसने प्रॉपर सेवन डे का मेरे को प्लान बना के दिया है, जिसमें सबसे पहले जो जैसा कि मैंने इसको बताया था कि attention, interest, desire and action model पे आपको काम करना है, तो इसने हर डे के लिए एक डिफरेंट डिफरेंट जो है एक्शन यहाँ पे डिस्क्राइब किया। बेसिकली इसने फनल टाइप में यहाँ पे बना दिया सेवन डेज के लिए मेरे लिए। तो सबसे पहले दिन में जो है मैं जिस पोस्ट पर काम करूँगा वो होगा अटेंशन, जहाँ पे हेडलाइन होगी experience the difference with our high quality supplements, right. यहाँ पे देन सेकेंड डे पे इंटरेस्ट जो है वो जगाया जाएगा। थर्ड डे पे जो है यहाँ पे अगेन इंटरेस्ट के ऊपर वर्क किया जा रहा है। देन फोर्थ डे पे डिजायर, अगेन फिफ्थ डे पे भी डिजायर, देन सिक्स डे पे एक्शन एंड सेवंथ डे पे अगेन एक्शन, राइट। अब आप चाहें इसको और थोड़ा सा स्पेसिफिक बना सकते हैं एक्स्ट्रा डिटेल्स ऐड करके अपने Prompt के अंदर। जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा, जितना आप Prompt को डिटेल बनाएँगे, जितने आप जो एलिमेंट्स है, मेन की एलिमेंट्स यही पाँच है आपके सामने, ठीक है, पाँच और एक ये लास्ट छठा, ठीक है। तो इसके बारे में अभी बात करेंगे। तो मेन जैसा कि मैं बता रहा हूँ, ये पाँच से छह ही जो है की एलिमेंट्स है, इन्हीं को आप जितना बड़ा कर सकते हैं, डिस्क्राइब कर सकते हैं, वो आप कीजिए, सो दैट कि आपके prompts की क्वालिटी और ज्यादा बढ़िया हो जाए। तो ये तो जस्ट मैंने एक सोशल मीडिया कंटेंट के लिए यहाँ पे बताया। आप इसी तरीके से ब्लॉग पोस्ट वगैरह आगे चल के कोर्स में हम और स्पेसिफिकली सीखेंगे कि ब्लॉग पोस्ट कैसे बनाया जाता है, सोशल मीडिया पोस्ट कैसे बनाया जाता है, एसईओ के लिए कंटेंट कैसे बनाया जाता है, या फिर कंटेंट जो ऑलरेडी रेडी है उसको एसईओ वॉइस कैसे ठीक किया जाता है, वो सारी चीजें हम सीखेंगे, ठीक है। नाउ यहाँ पे मैंने कहा था कि इनमें से कुछ एलिमेंट्स जो है काफी इंपॉर्टेंट है और कुछ जो है थोड़ा सा आप कई बार यूज करें ना भी करें तो चल सकता है, राइट। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे पहले तो रिक्वायरमेंट जो है ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है। आप अगर रिक्वायरमेंट ही नहीं देंगे उसको या फिर जो आपका टास्क है वही नहीं बताएँगे एआई मॉडल को, एआई टूल को, तो वो किस तरीके से फिर वो इवेलुएट करेगा, फिर वो क्या आपको जो है आप प्रोवाइड करेगा, राइट। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इंपॉर्टेंट, राइट। देन सेकेंड है हमारा कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइड करना। तो कॉन्टेक्स्ट भी is very important so that कि आपका कंटेंट जो है क्वालिटी में आए, ठीक है। अगर ये आप ऐड नहीं करेंगे तो वो जो है जस्ट रैंडम कंटेंट आपको फिर मिल जाएगा, जिसमें थोड़ा सा स्पेसिफिकनेस नहीं आएगा जो आपको अपने कंटेंट के लिए चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसके बिना तो फिर अब रिक्वायरमेंट आप डालेंगे नहीं तो फिर क्या ही आपको काम, वो जो है काम करके देगा, राइट। तो this is very important, this is important and these three are the optional जिसे आप ऐड कर सकते हैं, राइट। तो ये एक ऑप्शनल हो गया। देन इसके बाद फॉर्मेट भी ऑप्शनल हो गया जिसे आप ज्यादा डिस्क्राइब करने के लिए बता सकते हैं, एंड टोन भी जो है ऑप्शनल हो गया। तो ये पाँच एलिमेंट्स हो गया जिससे आपका एक Prompt बनता है। एंड लास्ट में जो है पर्सोना। अब पर्सोना क्या है, कई बार हम इंडस्ट्री स्पेसिफिक जो है कंटेंट रिक्वायरमेंट प्रोवाइड करते हैं हमारे ChatGPT को, तो उस टाइम हमें पर्सोना या फिर रोल भी बताना होता है। जैसे लेट्स से मुझे ChatGPT से कॉपी राइटिंग करवानी है, ठीक है, तो मैं उसको पहले से ही बताऊँगा कि तुम्हें एक कॉपी राइटर की तरह कंटेंट प्रोवाइड कराना है। इसके अलावा लेट्स से मुझे कोई फिटनेस प्लान बनवाना है ChatGPT से, तो मैं उससे पहले ही बोल दूँगा या मैं उसका पहले से ही पर्सोना या फिर रोल डिसाइड कर दूँगा कि तुम्हें एज अ फिटनेस एक्सपर्ट यहाँ पे जो है कंटेंट प्रोवाइड कराना है। इसके अलावा मुझे कोई स्किन केयर टिप चाहिए तो मैं पहले ही ChatGPT को डिफाइन कर दूँगा कि तुम्हें एज अ स्किन एक्सपर्ट या स्किन केयर एक्सपर्ट बिहेव करना है, राइट, सो दैट कि वो उसके हिसाब से कंटेंट को जनरेट करके दे, उसके हिसाब से पूरा जो है कंटेंट का स्ट्रक्चर करे, राइट। अब यहाँ पे पर्सोना मैंने किया तो लास्ट में ऐड है, लेकिन जब भी आप इसे पर्सोना या फिर रोल को ऐड करेंगे तो सबसे पहले इसी को ऐड करेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया कि, कि वैसे तो मैंने लास्ट में ऐड किया था, बट लेकिन जब भी आप पर्सोना या फिर रोल डिफाइन कर रहे हैं ChatGPT को तो सबसे पहले उसे डालेंगे, देन उसके बाद जो अपनी ये पाँच एलिमेंट्स है, पाँच डिटेल्स है, वो ऐड करेंगे। जैसे एक और एग्जांपल अगर मैं दिखाऊं, यहाँ पे मैं एक न्यू चैट यहाँ पे खोल लेता हूँ। लेट्स से मेरे को एक स्किन केयर टिप निकाल चाहिए, ठीक है, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एक्ट, मैं पहले उसको डिफाइन कर दे रहा हूँ, एक्ट एज अ डर्मेटोलॉजिस्ट, ठीक है, या फिर मैं स्किन एक्सपर्ट भी डाल सकता था, बट थोड़ा सा यहाँ पे एक प्रॉपर वो डाल दे रहा हूँ मैं, एक्ट एज अ डर्मेटोलॉजिस्ट, ठीक है।
I want a proper skin care plan for my acne prone skin, ठीक है। अब यहाँ पे क्या एलिमेंट मैंने ऐड किया, एक तो मैंने सिर्फ यहाँ पे मैंने इसका रोल डिफाइन कर दिया या फिर पर्सोना मैंने डिफाइन कर दिया। उसके बाद मैंने सिर्फ यहाँ जो वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि मेरी रिक्वायरमेंट है वो मैंने यहाँ पे बताया। इसके अलावा मैंने कोई कॉन्टेक्स्ट वगैरह नहीं दिया। आप चाहें तो आगे और कॉन्टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। देन इसके अलावा यहाँ पे फॉर्मेटिंग एंड टोन की तो ज़रूरत है नहीं, क्योंकि यहाँ पे आपको सिंपली जो है अपना एक स्किन केयर रूटीन चाहिए, स्किन केयर प्लान चाहिए, राइट। तो यहाँ पे इन एलिमेंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, राइट। इन थ्री, तीन एलिमेंट्स की यहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप चाहें तो थोड़ा सा और कॉन्टेक्स्ट दे सकते हैं अपनी स्किन के बारे में कि मैंने ये पहले ये, ये, ये इस टाइप के प्रोडक्ट्स यूज़ करे थे एंड जो मेरे को स्किन का इशू हो रहा है वो इतने दिनों से हो रहा है, इस टाइप का जो है आप एक्स्ट्रा डिटेल्स ऐड कर सकते हैं अपनी स्किन के बारे में यहाँ पे, ठीक है। वो चीज़ मैं अभी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि जस्ट मेरे को ये आपको डिफाइन करना था कि जब आप अपना, अ, पर्सोना या फिर जो अपना, अ, रोल डिफाइन करेंगे वो कैसे करेंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एंटर करूंगा तो ये मेरे को प्रॉपर, उप्स, यहाँ पे लगता है कि थोड़ा सा हमको इशू हो गया है। इशू इसलिए क्योंकि जो सर्वर्स पे हो सकता है कभी कभार थोड़ा ज़्यादा लोड आ जाता है, ठीक है, क्योंकि ओपन एआई जो है ये अभी हम फ्री वाला यूज़ कर रहे हैं ChatGPT, राइट। अगर आप पेड में जाएंगे तो वो जीपीटी फोर हो जाता है, बट अभी हम फ्री वाला यूज़ कर रहे हैं तो कई बार इश्यूज आ जाते हैं क्योंकि सर्वर्स जो है बहुत ज़्यादा लोड लेने लगते हैं, कई बार ट्रैफिक बहुत ज़्यादा आ जाता है, राइट। अब मैंने यहाँ एंटर किया, अगेन ये सेम चीज़ बता रहा है। अब देखिए मैंने कुछ सेकंड्स बाद यहाँ पे, अ, दोबारा से मैंने रिक्वायरमेंट डाली और इस बार इसने जो है मेरे को प्रॉपर मेरी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, अ, पूरा प्लान बनाकर मेरे को दे दिया यहाँ पे, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं मॉर्निंग रूटीन इसने बनाकर दिया है, इवनिंग रूटीन इसने बनाकर दिया है, सारे टेक्स्ट को बोल्ड करके प्रॉपरली मेरे को एक बढ़िया सा कंटेंट जो है मेरे को प्रोवाइड किया। इसके अलावा weekly and bi weekly treatment जो है, exfoliation and face mask वगैरह का भी जो मेरे को इसने, अ, सजेशन दिया है, राइट। एंड जनरल टिप्स यहाँ पे ऐड किया है कि avoid touching your face to prevent the spread of bacteria, changes your pillowcase regularly and keep your hair clean and avoid letting it hang on your face it if you use hair products. तो इस टाइप के जो मेरे को इसने जनरल टिप्स भी यहाँ पे दिए हैं, तो प्रॉपर एक कंटेंट मेरे को इसने बना कर दिया है क्योंकि मैंने यहाँ पे इसको जो इसका रोल डिफाइन कर दिया था तो ये इसने पूरा एक डर्मेटोलॉजिस्ट के हिसाब से मेरे को कंटेंट जो है निकाल कर दिया, राइट। तो आई होप अब आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से एक Prompt को क्राफ्ट किया जाता है, Prompt को बनाया जाता है, क्या-क्या उसमें एलिमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। पर्सोना, रोल अगर आप ऐड कर रहे हैं तो सबसे पहले करेंगे, उसके बाद देन ये जो एलिमेंट्स है वो ऐड करेंगे, requirement very important, then context या फिर आइडिया प्रिटी इंपॉर्टेंट, देन उसके बाद एग्जाम्पल, रेफरेंस जो कि ऑप्शनल है, फॉर्मेट ऑप्शनल है, टोन ऑप्शनल है। आई होप आप, आपको आइडिया लग चुका होगा। अब जाके आप खुद प्रैक्टिस कर सकते हैं एंड डिफरेंस देख सकते हैं कि आपके जो जनरल आप Prompts यूज़ कर रहे थे उसके अलावा, उसके बाद अब इस टाइप के Prompts को यूज़ करेंगे तो कितना आपको डिफरेंस देखने को मिलता है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे करता हूँ रैप अप, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। दोस्तों अगर आप Digital Marketing Services लेना चाहते हैं हमारी एजेंसी से, या आप लाइव डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहते हैं विद Artificial Intelligence, तो आप हमारे इन दिए हुए नंबरों पे Call कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, नंबर भी दे दिया है। Thank you for watching Marketing Fundas.